नमस्कार आप सभी का स्वागत है आज की ताजा खबर में कुरोना लॉकडाउन से जलवायों को कोई फाइदा नहीं दुनिया में इस साल तूटेगा गर्मी का रेकॉर्ड मौसम वग्यानिका का अनुमान है कि इस साल गर्मी के सारे पुराने रिकॉर्ड खतम हो सकते हैं जब से धर्ती के तापमान का रिकॉर्ड रखना शुरू किया गया उससे लेकर अब तक 2020 सबसे गरम वर्ष हो सकता है विशेशग्यों का अनुमान है कि इस साल गर्मी का रेकॉर्ड तूटने की 50-70% जी गुंजाईश है दुनिया में सबसे जादा गर्मी का रेकॉर्ड चार साल पहले बना था माना जा रहा है कि करोना वारिस की कारण दुनिया भर में लॉकडाउन है जिससे आस्मान साफ हो रहा है और परदूशन में कमी आ रही है लेकिन इससे जलवाईों को ठंडा रखने में कोई मदद नहीं मिली है वासब में गर्मी का रेकॉर्ड तूटने की शुरुआ जन्वरी से हुई थी यही वज़ा है कि अमेरिकी मौसम विभागने अनुमान जताया है कि इस बात की 75 फीजदी गुंजाईश है कि 2020 अब तक का सबसे गर्म साल होगा इस साल उस्ट्रेलय के जंगल में आग लगने की कई घटनाय हो चुकी है इसके वज़ा अधिक तापमान को माना जा रहा है पिछले साल कैलिफोर्निय और यह तक की आक्टिक जैसे इलाके में आग ने भारी तबाई मचाई थी यह जून का सबसे गर्म महीन था जिसमें ग्री लैंड से लेकर साइबेरिया और अलास्का तक जंगलों में भयानक आग लगी थी गर्म और सुखे मौसम के साथ सुखे और तेज हवाओं ने आग को तेजी से फैनले के लिए अनुपूल परस्तितियां बनाई थी और श्रीलिया के जंगलों में लगी आग से पचास लाग से अधिक जीव मारे गए थे दुनिया में तापमान को दर्च करने के शुरुवात 19 वी श्रताबदी के मध्य से अंत हुई थी सबसे अधिक गर्मी का रिकॉर्ड 2016 में बना था यूंवर्सिटी ओप ऑक्सवर्ड में मौस्थम विज्यानिक कर्ष्चन हॉस्टे ने कहा की शाल में उठ्सरजन में कमी आई है लेगिन ग्रीन हाउस गैसों का उच्च स्तर बरकरार है वातावराण में ग्रीन हाउस गयसे की सतर में कोई कमी आने की संभावना नहीं है जन्वरी में कई आक्टिक देशों में कम ही बरफ रह गई थी क्योंकि अब तक का जन्वरी को सबसे गरम महीना था फरवरी में अंटाक्टिका में एक शोद केंजर ने अपना अब तक का सबसे अधिक तापमान रिकॉर्ड किया था अमेरिका के बड़े हिस्से में काफी गर्मी पड़ रही है जबकि ऑस्ट्रेलिया भी गर्मी से जूच रहा है अगर 2020 सबसे गर्म साल का रिकॉर्ड नहीं तोड़ता है तब भी अमेरिका मौसम विभाग के मुताबिक यह सबसे गर्म पांच वर्षों में शामिलो सकता है वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करे शेयर करे और चैनल को सबस्क्राइब करे तब तक के लिए धन्यवाद